सो हेलो गाईज वीक्टिम ग्रेटर नॉइडा की तरफ से मैं आपका हमारे न्यू सेशन में वेलकम करती हूं आज के हमारे सेशन के टॉपिक रहने वाला है कंसेप्ट ओफ वेट आंड मास इसे समझाने से पहले में कुछ बेसिक सी चीज आपको बताना चाहती हूं कि हमारी क क्वांतिटीटीर क्या हैं कितने टाइप से क्वांतिटी ऑ利 stora कषय promet में कुछ को होते हैं एक which amaranect disability जिसका magnitude भी होते हैं इस इस्ट वेस्ट स्संट में परब्चिर साइड में हम को साइड में वेक्तर ही क्वान्टिट में महुइंट है कि हैं दॉन नूटन झुक्स लग्रा Э雙 फाल्न होती है यह वैस्ट की साइड में लग रहा है लो कॉनसी डेर क्षिन इन्स में लग रहाए हमने दारेक्षिन भी ecosystem बताई तो यह रहा है हमाइर वैक्टर थैटर व्यक्टर कौंठी और हम सिर्फ कोर चैसका बदाता है वहांने देशन सror तो महां डॉशक्षै इसमें दो चीजा समंझ सDupex चीज वेट और दुसरी चीज मास तो वेट वर्ट सुनते हैं हमारे माइंड में फॉर्स्ट क्वेशन क्या रहा है होता है वर्ट आक्चली वेट इस वेट की प्रॉपर डेफिनेशन की बात करें तो वेट इस दो फॉर्स आक्टिंग ऑन अब्जेक्ट डियू टू ग्रावि मतलब वेट जो है उसके पास हमारे पास उसकी डारेक्शन भी होती है फिक्स और एक उसका मैगनिटीउड भी होता है अब ही हमने वोला कि वेट जो है वो एक फॉर्स है हम सबको पाता है फॉर्स की यूनिट क्या होती है ऐसा ही यूनिट क्या होती है न्यूटन वेरी गु अगर प्रॉपर डेफिनेशन की बात करें तो मास इस दा क्या होता है मास इस इकुल स्टू डुट कि वी इंतुमेंड डेंसिटी qmall दी मास इस इकुल स्टू वेलोसीटी इंटुमेंड रेंसिटी यह हो जाएगा हमारा mass का main formula फिर बात करते हैं हमारे weight के formula की तो weight का formula क्या होता है हमारा m small m that is mass into g here g is acceleration due to gravity gravity की वज़े से जो acceleration लग रही है body पे वो इस g की हमारी fixed value होती है constant होता है हमारा small g इसकी value क्या होती है हमारी 9.8 meter per seconds fine यह क्या हमारे helpful होता है हमारे numericals वगरा solve करने में fine यह हमें याद रखने है value last point यह बाद हम पहले भी कर चुके थे कि mass जो होता है किसी भी body का it can neither be zero mass जो होता है किसी body का वो zero नहीं हो सकता while on the other hand which means weight is zero हो सकता है किस case में जब हमारा gravity होती है मतलब space की अगर हम बात करें तो वहां पर gravity अगर zero हो जाए तो हमारा m into g formula होता है अगर g हमारा zero आ जाता है space में तो हमारा mass जो भी है body का into में zero करके हमारा body का weight जो है वो भी zero हो सकता है fine सो इस concept को हम एक better example के साथ समझते है compare करके कि weight जो है वो हमारा moon पे mars पे कैसे रहता है so let us suppose कि हमारी एक आदमी है एक man है उसका weight है हमारा 60 kg mass है sorry उसका हमारा 60 kg चीक है acceleration due to gravity जो होता है हमारा small a वो earth पे होता है हमारा small e अर्थ को denote कर लेते है ae वो अर्थ पे रहता है हमारा 9.8 meters per second fine वह हमारा होता है अगर हम बात करें in case of 1.6 am for moon small m for moon है am जो हो जाएगा वो हमारा होता है 1.6 meters per second तीसरी बात करते है हम Mars की तो एक capital M से Mars को denote कर लेते है वहाँ पर हमारा हो जाता है G की वाल्यू 9 वहाँ पर हमारी G की वाल्यू मतलब acceleration due to gravity की वाल्यू हो जाएगी 3.7 meters per second second as usual अब हम weight calculate कर लेते हैं तीनों cases में हमारा weight कैसे vary करता है हम देखते हैं हमारा mass जो है वह हमने बता है कि constant quantity होती है तो mass जो है वह हमारा हर case में 60 रहेगा सबसे पहले हम अर्थ की बात करते हैं तो अर्थ की अगर हम बात करते हैं तो हमारा first case में formula के साब से weight के क्या आजाएगा w is equals to mass into my acceleration acceleration यहाँ पर हम अर्थ की बात करें तो a e consider करेंगे वह जाएगी हमारी M की value 60 into में हमारे यह आजाएगा 9.8 अब इसे हम calculate करेंगे तो इसकी total value हमारी आजाएगी 588 weight किसे measure किया हमने force है नवेट तो उसके आजाएगी Newton units चीक है अब हम second case consider करते हैं हमारा second case किसका दा हमारे यह first case था हमारा earth का second case था हमारा moon का चीक है moon के case में हमारा 1.6 value तो m into में a small m that is 60 into में 1.6 जो हमारी value आजाएगी 96 Newton's fine तीसरा case था हमारा Mars का अब हम यहां पर third case भी consider कर लेते हैं हमारा third case हो गया हमारा Mars का जिसमें हमारा formula यही रहने वाला W M into में A capital M ले लेते हैं Mars के लिए यहां पर जो हमने लिया था fine तो यहां पर 3.7 डाल देंगे value वेट हमार मास हमारा वही रहेगा 60 into में 3.7 अभी हमारा क्या होगा calculate करके 222 Newton अब इदर हमने इन तीनों चीजों से क्या देखने को मिला हमें कि हमारा तीनों cases में जो है first case में जब औरत को consider किया तो 588 था second case में हमारा चेंज था third case में भी चेंज था मतलब हमारी gravity जो acceleration due to gravity वह change करती जा रही है तो हमारा जो weight है body का वह भी change होता जा रहा है अब हम consider करते हैं next एक example लेके हमारे मास का कि मास जुझा है वह हमारा कैसे हर जगा पर constant रहता है कि सो continue करते हैं हम बात कर रहे थे अब मास की next चीज तो मास निकालने के लिए किसी भी वाडी का हमारी एक अलक से equation होती है मतलब basic equation है वह भी जिसमें होती है हमारी capital F F is equals to me G M1 into my M 2 upon me R square यहां पर हमारा F denote करता है force को फिर आती है हमारी G की value यहां पर capital G होता है हमारा gravitational constant M1 is mass 1 M2 is mass 1 here R denotes the radius of the earth और radius of the planet basically तो हम first चीज अर्थ की बात कर रहे हैं यहां पर तो यहां पर रेडियस ही consider करेंगे अब इसे हम solve करते हैं आगे let us suppose कि हमारी equation 1 है equation 2 हम consider कर लेते हैं जो हमें basic formula बता है force का that is F is equals to mg mass into G acceleration due to gravity इसे हम मान लेते है equation 2 now just we are putting equation 2 into equation 1 अब equation 2 की value 1 में डालते है तो यहां पर force की जगा क्या जाएगा हमारा mg mg is equals to same as it is रहेगा G capital G M1 M2 upon में R square ठीक है अब यहां से हमें देखा M में और M में यहां से हमारे मास 2 M2 का फॉर्मिला क्या जाएगा हमारे स्मॉल जी की वाल्यू आ जाती है हमारी स्मॉल जी इस इक्वल्स टू जी स्मॉल जी इंटू में R square अपन में capital G इससे हम सिंपल यह अपना मास जो है सेकंड बॉड़ी का कैल्कुलेट कर लेंगे यह हमने फॉर्मिला के जाते तो यहां पे इंटू में 100 आजागा एक जीरो से एक जीरो कैंचल है हमारे टोटल क्लियर पूर्रा शॉल्फ करने के बाद वाल्यू क्या आएगी 5.98 इंटू में 10 रेस टू पार 24 kg यह आ जाएगी हमारी यह हमारा मास चीक है सिमिलर्ली हम कंजेटर करते हैं आप नेक्स्ट मास ओफ दी मून इसके बाद बात वरती है हमारी मास ओफ मून की मास ओफ मून के अंदर हमें पते हैं रेडियस ओफ मून जाव हुआ है हमारा कैपिटल आर 1.74 इंटू में 10 रेस्टिवार 6 मीटर्स फिर आती हमारी अचलेरेशन डियू टो ग्राविटी और मून के ओपर कितने होथी है 1.6 मीटर्स पर सेकेंड अब मास कैसे निकालना वही हमारा सेम फॉर्मूला था स्मॉल जी वाला इससे अभी हमने मास कालकुलेट के अथा उसके अंदर हम यह सारी वाल्योस पूट करेंगे तो हमारा मा से कालकुलेट के वाल्यों आजाएगी 7.58 इंटू में 10 रेश्टी पार 22 kg इसके बाद हमें बात करनी थी मास ओफ मार्स की हमें पते हैं रेडियस क्या होता है मार्स का 3.3 इंटू में 10 रेश्टी पार 3 मीटर्स एक्सलेरेशन डियू तो ग्राविटी और मार्स क्या होती है हमारी 3.7 मीटर्स पर सेकेंड फिर आती है हमारी ग्राविटेशनल कॉंस्टेंट की वाल्यों जो हमारी हरो केस में कॉंस्टेंट रहेगी 6.67 इंटू 10 रेश्टी पार माइनस 11 जैसे हमने पहले वाले केस में निकाली थी मास की वाल्यों उसी फार्मुला में स्मॉल जी वा प्रॉक्स लाल जी है ठीक है दिस फॉर ओल टोड़े गाइस वो तिल दान बाबाइ टेक यारा और वीक्टिम ग्रेटर नौटा की तरफ से नमस्ते